संजय लीला भनसाली की ड्रीम प्रोजेक्ट फिल्म पद्मावती बन कर रिलीज होने को तयार है अब भनसाली अपनी अगली फिल्म पर फोकस कर रहे हैं भनसाली की अगली फिल्म मशूर शायर, साहिर लुध्यानवी और कवीतरी अमरता प्रीतम पर आधारित है इस फिल्म को भनसाली खुद प्रोड्यूस कर रहे है बताया जा रहा है कि इस फिल्म में पहले अमरता प्रीतम के किरदार को प्रियंका चोप्रा निभाने वाली थी लेकिन लगता है भनसाली इस फिल्म में भी अपनी फेवरिट दिपिका को ही देखना चाहते हैं इसलिए तो अब प्रियंका नहीं बलकि उनकी खास सहिली दिपिका इस किरदार को निभाएंगी इसके साथ ही भनसाली के साथ ही उनकी चौथी फिल्म होगी वैसे फिल्म का नाम गुस्ताखिया बताया जा रहा है लेकिन अभी इस नाम की अधिकारिक पुष्टी नहीं की गई है वही साहिर लुध्यानवी के रोल में अभिशेक बच्चन नजर आने वाले हैं अभिशेक ने इस प्रसिद किरदार को निभाने के लिए ट्रेनिंग लेनी भी शुरू कर दी है और बाकी फिल्मों को अभी इस प्रोजेक्ट से दूर रखा हुआ है अभिशेक ने साहिर के सभी गीत, गसले, शायरी, सुननी शुरू कर दी है और खबरों के लिए सबस्क्राइब कीजिए हमारा चाहिर